ओके, सो प्रोग्राम क्या है आपका? <clears throat> थर्ड जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। We are beginning from third January 2024। इसमें है क्या, ये ध्यान से सुनना। एक अच्छी चीज क्या है, टाइमिंग मैंने साढ़े नौ से ग्यारह की रखी है और ढाई से चार की रखी है। क्यों, वाई? बिकॉज ये आपका जो है सीसैट का टाइम है और ये जो है आपका जनरल स्टडीज का टाइम है। एक चीज समझो कि अगर आप लास्ट तक, मई तक आप सो रहे हैं तीन बजे, उठ रहे हैं ग्यारह बजे, तो वहाँ जाके जो है आपका कंसंट्रेशन नहीं बनेगा। यहाँ पर क्या है, आपने इनरोल करा लिया अपने आप को कोर्स में और आपको साढ़े नौ बजे उठना है। साढ़े नौ बजे आपको उठना ही उठना है, नहीं तो फिर क्या है कि आपकी क्लास मिस हो जाएगी। तो उससे क्या होगा, आप धीरे धीरे पहले दिन बहुत ग्रॉजी उठोगे। ऐसे मान लो आपकी आदत है बारह बजे उठने की, ग्यारह बजे उठने की, तो आपको मैं फोर्स कर रहा हूँ आठ बजे उठने के लिए, साढ़े आठ बजे उठने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, पहले दो दिन तीन दिन आप मुझे गाली दोगे, ठीक है, कहाँ फंस गया मैं, ओके, कितना मस्त सोता था मैं, ओके, रजाई में सोता था, मजा आता था, ठीक है, और यू नो हॉट चॉकलेट पीता था। लेकिन अब क्या है, साढ़े नौ बजे आपको खोलना है, आपको लैपटॉप खोल के बैठ जाना है। धीरे धीरे क्या होगा, बाय फेब एंड आपका जो स्लीप साइकिल है वो, अगर आप क्लासेस अटेंड कर रहे हो टाइम पे, अगर आप क्लासेस अटेंड कर रहे हो टाइम पे, आपका स्लीप साइकिल जो है वो सिंक में आ जाएगा PRELIMS के टाइम के साथ। एंड यहाँ पर समझो क्यों मैं आपको साढ़े नौ बजे और ढाई बजे बुला रहा हूँ, बिकॉज जब आप क्लास में ध्यान दोगे तो जब 26 मई को, 26 मई को PRELIMS देने जाओगे तो आपका जो ध्यान है, आपका जो ध्यान है वो पीक पे रहेगा, बिकॉज चार महीने, साढ़े चार महीने आपने जो है साढ़े नौ बजे आपने ध्यान लगाया है, ओके। उसके साथ साथ आई विल टेल यू कि थोड़ा सा मेडिटेशन जरूर स्टार्ट कर देना। मेडिटेशन जो है कुछ नहीं है, मंत्र चैंटिंग कर सकते हो या आप अपने सांसों पे ध्यान दे सकते हो। ट्रस्ट मी, इट हेल्प्स। यहाँ पर होता क्या है, हमें लगता है कि अब पाँच महीने हैं, इसमें क्या मैं मेडिटेशन कर सकता हूँ। भाई मेडिटेशन दस दिन पंद्रह दिन में तुम्हें इंपैक्ट देना स्टार्ट कर देगा। And trust me, hundred question, analytical question दो घंटे में बनाने हैं, उसके लिए you will be requiring all the attention in the world and all the help, and meditation is going to help you. तो पहला काम ट्विटर खोलना बंद करो उठ के, पहला काम व्हाट्सएप खोलना बंद करो, इंस्टाग्राम खोलना बंद करो, उठो, okay, brush your teeth and sit down at a place, ठीक है, और थोड़ा सा अपने सांसों पे ध्यान दो, twenty minutes that's it, twenty minutes that's it, okay, and आगे बढ़ो। उसके बाद क्या है, ये जो है आपका जनवरी में चलेगा। मैं यहाँ पर आपको थकाना नहीं चाहता, बर्न आउट नहीं करना चाहता, बीस-बीस घंटे नहीं बैठाना चाहता दिन के। तो पहले मैं आपको तीन घंटे मैक्सिमम एक दिन में बुलाऊँगा।
उसके बाद इवनिंग सेशन आपकी फेब्रवरी मिड से अराउंड मिड या स्टार्टिंग से ही मैं इवनिंग सेशन इंट्रोड्यूस कर दूँगा। और इवनिंग सेशन जो है उसमें हम एमसीक्यू सॉल्व करेंगे या हम उसमें कुछ पढ़ाई कर लेंगे या हम डाउट्स आपके डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद अप्रैल से आपको मैं थोड़ा सुबह बुलाना स्टार्ट कर दूँगा, सात बजे, छह बजे, पाँच बजे, डिपेंडिंग अपॉन जो एपेटाइट रहेगी उस समय, बिकॉज उस समय जो है आपका क्रैश कोर्स इंक्लूडेड रहेगा इसमें। ओके, जो आपने प्रोग्राम लिया है इसमें क्रैश कोर्स इंक्लूडेड है। और क्रैश कोर्स का मतलब ये नहीं है कि जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, हमने पढ़ाई की है उसके बाद क्रैश कोर्स का उसमें बेनिफिट ले सकते हैं। बिना पढ़े क्रैश कोर्स से कुछ नहीं होगा। ये चीज जो है आपको अपने दिमाग में डाल लेना है। ओके, ठीक है, एम आई क्लियर? ओके, उसके साथ ये देखो इकोनॉमिक्स जो है जैन थर्ड से लेके जैन बारह तक हो जाएगा आपका, डोंट वरी। ओके, बहुत आसानी से हो जाएगा। उसके बाद इकोनॉमिक्स जो है आपका होगा, यहाँ पर देखो पाँच दिन जो है रिवीजन भी चलेगा, उसके साथ ग्लोबल इकोनॉमिक कंसेप्ट्स वो भी मैं आपको बताते रहूँगा। ग्लोबल इकोनॉमिक्स कंसेप्ट्स में आपका ईयू में क्या डेवलपमेंट है, current development, okay, double taxation avoidance avoidance agreement इस टाइप का कुछ आया है, आईएमएफ का कोई डेवलपमेंट है, उसको हम लोग और दो साल का टू इयर्स का कंसोलिडेटेड ट्रैक कर लेंगे, तो अपना इकोनॉमिक्स हो जाएगा। उसके साथ मैंने जनवरी चौदह से छब्बीस अराउंड तेरह चौदह दिन मैंने आपका एंशियंट और मेडिवल हिस्ट्री उसके लिए रखा है। उसके बाद हम पॉलिटी करेंगे, फेब्रवरी टेंथ तक अपना पॉलिटी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इन्वायरमेंट करेंगे आठ दिन। एनवायरमेंट में मैं जो है लेजिस्लेशन पढ़ाऊँगा आपको, पॉल्यूशंस वगैरह से रिलेटेड कन्वेंशंस, आपको ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड कन्वेंशंस वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद बेसिक इकोलॉजी जो है उसको भी हम डिस्कस करेंगे, जैसे biological oxygen demand, okay, mutualism, parasitism क्या होता है, ये सारे जो कंसेप्ट है एनसीईआरटी बेस्ड जो यूपीएससी पूछती है उसको डिस्कस करेंगे। Previous year questions, this will be part of that. Please note thirty minutes of each session will be dedicated to previous year theme building. डेढ़ घंटे में से एक घंटे पढ़ाई और thirty minutes MCQ, previous year MCQs, उसको हम लोग सॉल्व करके उसका थीम निकाल के उसकी पढ़ाई करेंगे। ओके, उसके बाद हिस्ट्री जो है मॉडर्न इंडिया की हिस्ट्री फेब्रवरी 18 से मार्च टू तक। ओके, थोड़ा सा स्ट्रेच भी हो सकता है, अभी पहले ही बता दे रहा हूँ, हो सकता है मार्च फोर्थ फोर्थ तक कंप्रिहेंसिव वे में क्योंकि कराना है। ओके, 12 से 2 कहाँ पर है? ऑल राइट, फेब्रवरी 11 से 17, ओके, फेब्रवरी 11 से 17 इन्वायरमेंट, यस, 12 से 2 फर्स्ट फेज, जनवरी 14 से 20 और 21 से 26 आपका एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री होगा। ऑलराइट, उसके बाद उसके बाद आपका ज्योग्राफी है, उसके लिए मैंने चौदह दिन दिया है, उसमें सारा एनसीईआरटी करेंगे, उसके बाद उसमें जीसी लियोंग, उसके बाद एक खुल्लड़ की किताब है, डीआर खुल्लड़, उन सर की किताब है, बहुत इंपॉर्टेंट, उससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, उसको आपको करा, कराया जाएगा। Mapping will be done, don't worry, mapping इतनी अच्छे से इस बार करेंगे, ऑलराइट, मैपिंग इतनी अच्छी अच्छे, अच्छे से हम करेंगे दैट आपको लगेगा कि कार्टोग्राफी में, ओके, कार्टोग्राफी में आपने बीए कर लिया, क्योंकि एक क्वेश्चन नहीं छोड़ना है मैपिंग में, ओके। इस बार सब आपको गिनी कहाँ है, गिनी बिसाऊ कहाँ है, इक्वेटोरियल गिनी कहाँ है, वहाँ पर कौन सी रिवर है, ओवर नहीं करना है, I know over नहीं करना है, उगांडा में कौन सा रिवर है वो नहीं बताऊँगा, लेकिन इन जनरल कॉन्टिनेंट लेवल पे, कॉन्टिनेंट लेवल पे आपको वो बता दिया जाएगा, ओके। देन इन्वायरमेंट है, उसका रिवीजन टाइप का चलेगा। सत्रह से तेईस साइंस एंड टेक जो है उसका कंसेप्ट, बेसिक कंसेप्ट हम कर लेंगे। उसके बाद अप्रैल में देखो कंसोलिडेटेड रिवीजन, पॉलिटी का रिवीजन पाँच दिन छह दिन, six days of polity revision. उसके बाद यहाँ पर six days of current affairs revision. Current affairs की क्लास जो है यहाँ पर देखो होगा क्या कि एक सुबह में कोर सब्जेक्ट होगा और तीन वीक में तीन दिन, ट्राई वीकली, वीक में थ्री डेज करंट अफेयर्स की क्लास चलेगी। वीक में तीन दिन क्या होगा, करंट अफेयर्स की क्लास चलेगी, ओके। सो वो हम या तो स्पेशल इवनिंग सेशन में करेंगे या आफ्टरनून सेशन में करेंगे, ओके। उसके बाद मई फाइव से लेके नाइन तक आपको फुल लेंथ टेस्ट मिलेगा as part of this series. Full length test जो है वो आपका uh, इस पे बेस्ड रहेगा, आपके करंट अफेयर्स पे बेस्ड रहेगा, और जो यूपीएससी का पैटर्न है पेयर्स, मैच द पेयर्स वाला, one pair correct, two pair correct, उस टाइप के क्वेश्चन जो है वो भी आपको दिए जाएँगे। उसके बाद मई टेन से तेईस, चौदह दिन आपका क्रैश कोर्स चलेगा, फाइनल रिवीजन चलेगा। उसमें क्या है, आपको मैं बुलाऊँगा आठ आठ घंटे, दस दस घंटे, उसमें बैठना पड़ेगा। आई रिमेम्बर श्रीवत्स है यहाँ पर, श्रीवत्स के साथ मैं बैठता था चार बजे सुबह तक, फोर ए एम तक, to complete medieval history. I still remember the Shrivatsa, सब चले जाते थे सोने, and Shrivatsa was the guy जो बैठा रहता था चार बजे तक और यस भाई, यस भाई, यस भाई उधर से बोलते रहता था। ओके, सो <laughs> देखो फिर बोल रहा है यस भाई। एनीवेज फोर ए एम तक हम बैठते थे, वो नहीं करेंगे इस बार। ओके, ऑल राइट। नहीं, पहले पिछले साल भी हुआ है ये course, this is not the first time, पिछले साल हुआ था, but it was a free course and it was done on a, you know on a aspirant level. इस टाइप से प्रोफेशनली हमने नहीं किया था। लास्ट ईयर भी किया, उसके वीडियोस आपको टेलीग्राम पे मिल जाएँगे, just go to January, February, March, वो सारे वीडियोस मैंने अपलोड किया हुआ है, सारे नोट्स उसमें दिया हुआ है, तो आप देख सकते हो। ओके, आप देख सकते हो, ठीक है। Yes, previous year question discuss नहीं करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का थीम निकाल के उसको पढ़ेंगे, बिकॉज डिस्कशन लास्ट ईयर हो चुका है तो डबल एफर्ट करने का जरूरत नहीं है। उससे हमने थीम निकाल लिया है और थीम का जो है अब हम उस पर नोट्स बनाएँगे, ठीक है। या श्योर, ओके श्योर, Final revision of the entire syllabus, okay, आपका चलेगा। उसके बाद 24-25 चिल, बिल्कुल ट्राई करेंगे 23 तक अपना सब खत्म हो जाए। 24-25 आपको पढ़ाई करनी करो, नहीं करनी है मत करो, ओके, चिल करेंगे। We will have some sessions, de stressing sessions. आप जो है अपना जो आपको जो भड़ास निकालनी है उस सेशन में निकाल सकते हो। ये प्लान है, ओके। हर वीक जो है लाइव क्विज होगा। लाइव क्विज में क्या होगा आपको बता दिया जाएगा, ओके, आपको बता दिया जाएगा लाइव, लाइव क्विज कब हो रहा है, आपको प्रिपेयर करना होगा, ओके। वी आर सीइंग कि उसमें कुछ हम गिफ्ट्स वगैरह दे सकते हैं कि नहीं इंसेंटिवाइज करने के लिए, maybe some Amazon gift card to the topper of the quiz, okay. लेकिन इसमें क्या रहेगा, आपका चेक हो जाएगा। अगर इकोनॉमिक्स पढ़ी है पूरे uh, हफ्ते तो आपको क्या है कि आपको अपना वॉइस जो है अनम्यूट करके आपको आंसर देना होगा। उससे क्या होगा, एक ह्यूमिलिएशन का फैक्टर रहेगा, तो आप जो है पढ़ाई करोगे, उसमें कोई फोर्सिंग नहीं होगा, फोर्स नहीं होगा आपको। लेकिन अगर जो विलिंग है, okay, they will have to stand और वहां पर जाके आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। यस, आप चॉकलेट वो मैं भेज दूंगा आपको, don't worry. Tri weekly current affairs session होंगे, तो उसमें 3 साल के current affairs with a special focus on 2 years. उसमें होगा क्या 2 इयर्स में, इंडियन एक्सप्रेस का एक्सप्लेन्ड, द हिंदू का वेबसाइट के सारे लास्ट ईयर जैसे दिया था, आपको सभी को याद होगा। इंडियन एक्सप्रेस का जो अभी आया है यूपीएससी एसेंशियल्स, उसको भी कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद पेपर uh, से इंपॉर्टेंट जो न्यूज है, उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट कोचिंग के मटेरियल्स जो हैं वो भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। It's not that hard, don't worry, okay, it's not that hard. Last year भी हमने किया था, आपको याद है सभी को जो पिछले साल थे। इंडियन एक्सप्रेस भी हमने बहुत प्यारे तरीके से किया था। अलग बात है भाई, क्वेश्चन नहीं आया, हमारी गलती नहीं है, ओके। इस बार हम लोग टिप्स एंड ट्रिक्स से बचेंगे, टिप्स एंड ट्रिक्स जो है अवॉइड करेंगे इस बार, प्लीज। अब खत्म करते हैं, ठीक है। अब यूपीएससी को पता चल गया तो वो जो सेशंस होते थे वो एक आध रख लेंगे आपको जानकारी में रखने के लिए, क्योंकि तरकश में तीर होने चाहिए, भले आप यूज ना करो लेकिन क्विवर में आपके एरोज होने चाहिए, ठीक है। तो लेकिन इसको ज्यादा तवज्जो नहीं देंगे, इसको ज्यादा इस पे फोकस नहीं रहेगा। Will not be focusing on tips and tricks because अब खत्म हो गया, यूपीएससी को पता चल गया, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या-क्या मिल रहा है आपको, I just tell you. 400 plus hours of live lecture, बारह फुल लेंथ टेस्ट मिलेगा, ओके। उसके साथ डेली प्रैक्टिस शीट्स भी मिलेंगे, डेली आपको आफ्टर द क्लास जो आपका आफ्टरनून सेशन है उसके बाद डीपी, डीपीपी मिल जाएगा आपको, आप उसको सॉल्व करके अपलोड कर सकते हैं। 5000 से ज्यादा एमसीक्यूज जो हैं, okay, based on current affairs, based on the GS paper, okay, from the top test series, from our test series and from previous year will be done live. आपके सामने सॉल्व किया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा, आपसे सॉल्व कराया जाएगा, ओके। देन लाइव क्विज होगा हर हफ्ते, ओके। डाउट क्लासेस जो है, स्पेशल डाउट क्लासेस इवनिंग में हम रखेंगे इन फेब्रवरी।
और रैपिड रिवीजन होगा। Rapid revision is from tenth May to twenty third May. This is included, this is included in the जो सीरीज है, ओके, जो आपका मॉड्यूल है उसमें इंक्लूडेड है। थीम एनालिसिस होगा ट्वेंटी नाइन ईयर्स का, लास्ट ईयर हमने कर लिया था, ओके, इस बार जो है उसको थोड़ा सा एक्सपेडाइट करके अब उससे नोट्स बना के पढ़ेंगे, ओके। रिवीजन नोट्स आपको मिलेगा एक पेज का, और उसमें सारा Prelims वर्दी इंफॉर्मेशन रहेगा, कुछ भी मेंस के रिलेटेड नहीं रहेगा, ओके, ठीक है। Anything else that you guys wish to ask? कुछ इस, कुछ है आपको जो आप पूछना चाहते हैं? अब मैं डाउट्स के लिए खोल रहा हूं। कितने marks depends on the test, okay. सत्तर मार्क्स में टॉप कर रहे हो तो इसका मतलब आप ठीक हो। एक सौ बीस नंबर में लास्ट आ रहे हो तो इसका मतलब टेस्ट आसान था, you need, okay. Yes, prelims के बाद भी प्लान है मेंस के लिए, okay, that will be free of cost, okay, don't worry, उसमें कुछ आपका वो नहीं रहेगा। And see, I tell you something, some people had asked also about the cost, तो it has been kept at bare minimum, okay, bare minimum पे रखा गया, और ऐसा नहीं है कि you know, सी uh, दोनों तरफ से रहता है। I also need to get incentivized, okay, because then क्या होता है, फ्री, फ्री की चीजें ना कोई कदर नहीं करता, to be very honest, free की चीजें जो है कोई कदर नहीं करता। आप भी अगर इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपके माइंड में रहेगा कि यार मैंने इन्वेस्ट किया है पैसा, हार्ड अर्न मनी, और मुझे जाना है क्लास में, और मेरा भी रहेगा मैंने पैसा लिया है, मैंने पैसा लिया है, ठीक है, so I, I have to deliver, okay, ये चीज है। और इसीलिए बहुत you know उस पर रखा गया है कि एक मिनिमम अमाउंट जो सब अफोर्ड कर सकते हैं, और उसमें भी you know some people have come forward कि चार हजार भी बहुत ज्यादा है, तो उनके लिए भी क्या है, ऑल राइट, uh, उनके लिए भी क्या है कि I have said कि आप uh, दो पेमेंट प्लान में या तीन पेमेंट प्लान में ईएमआई टाइप से आप दे सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। Is prep ladder summary for NCERT six, yes, that is enough, that is good also, very good. और आपको दिया भी जाएगा, ISSF की तरफ से भी दिया जाएगा। और ओके, अब स्टार्ट करते हैं वर्किंग कैंडिडेट्स के लिए बता देते हैं, सुनो। सो वर्किंग कैंडिडेट्स के फोन आए थे मेरे को, ईमेल्स भी आए हैं, और दे वांटेड टू डिस्कस कि कैसे है, तो you are not the first person, लेकिन मैं बता देता हूँ जो मैंने उनको बताया। तो उसमें करना क्या है, वर्किंग कैंडिडेट्स अलग-अलग टाइप के होते हैं। There are people okay who are you know working in a government setup, और वहां पर ज्यादा प्रेशर नहीं है, ओके, तो उनको कैटेगरी ए में डाल देता हूं मैं। There are people okay who are working the normal corporate life, जो नाइन टू फाइव वाला होता है, उनको कैटेगरी बी में डाल देता हूँ। और then there are people who are working you know twelve hours thirteen hours in inhuman condition, उनको मैं थर्ड में डाल देता हूँ। ये जो प्रोग्राम है ये तीनों के लिए, ओके, ये तीनों के लिए है। अब मैं बताता हूँ कैसे।
ए वाले जो हैं, अब जैसे कोई you know somebody is working as a clerk in a government office, वहाँ पर किसी को ध्यान ही नहीं है। आप अपना लक्ष्मीकांत ले जाओ, ये ले जाओ, वो ले जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। वहाँ पर जा रहे हो, बैठ रहे हो और घर आ जा रहे हो। बहुत रेयर होता है इस टाइप का केस। आई हैव सीन दो तीन लोगों से मैंने बात की है, उनका ये सिचुएशन है कि कुछ ऐसा ज्यादा नहीं है, अ, सरकारी जॉब है ग्रुप सी ग्रुप डी की, और बस ऑफिस जाना है, वहाँ बैठना है, थोड़े मोड़े काम करने और घर आ जाना है चार तीन, तीन चार बजे तक। उनके लिए तो सही है, ऑफिस में प्रिपेयर करो, आप कोर्स भी अटेंड कर सकते हो, लेक्चर भी अटेंड कर सकते हो और सही रहेगा, उतना आपको वर्कलोड भी नहीं है, तो आपके लिए कुछ ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। For people who are working the traditional nine to five, okay, उनके लिए क्या है कि आप एक तो लेक्चर्स आ सक, देख सकते हो, you can watch the lectures, recorded lectures after you come back, okay. उसके साथ अगर कॉर्पोरेट में काम कर रहे हो, अगर कॉर्पोरेट में काम कर रहे हो तो, अ, वहाँ पर क्या रहता है ना कि सैटरडे संडेज आर ऑफ, तो you can catch up on Saturday Sunday. और उसके साथ आप एक दिन फॉर जनवरी एंड फेब्रवरी, एक दिन फ्राइडे को ऑफ ले लो, बिकॉज मिल जाता है। Okay, you say that sick leave चाहिए या कुछ ऐसा चाहिए, फ्राइडे को ऑफ ले लोगे तो क्या होगा, you will get three days of unrestricted study, Friday Saturday Sunday. उसमें क्या है, आप पूरे दस दिन का जितना भी डीपीपी है, डेली प्रैक्टिस शीट हो गया, ये सारी चीजें होगी, उसको सॉल्व कर सकते हो। ओके, अब तीसरा, तीसरी चीज क्या हो गई, people who are working in inhuman condition. एक भाई साहब का फोन आया था and you know he said कि भाई मैं बारह से चौदह घंटे काम करता हूँ and I, I, I want to appear for the prelims examination, लेकिन समझ नहीं आ रहा है। उनके लिए मैं एक बात बोलूँगा, fill the form, fill the form and take a call in May, क्योंकि देखो फॉर्म भर दोगे और नहीं बैठोगे तो अटेम्प्ट काउंट नहीं होता है। फॉर्म भर दोगे और नहीं बैठोगे तो अटेम्प्ट काउंट नहीं होता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और उनके लिए मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। सी, डेली पढ़ना आपके बस की बात नहीं है। बारह चौदह घंटे काम कर रहे हो, अगर किसी प्ला-, पावर प्लांट में काम कर रहे हो, किसी सीमेंट फैक्ट्री में काम कर रहे हो, ऐसे ही जो है आपको सोने का समय नहीं है तो पढ़ोगे कहाँ से। उनके लिए मैं बोलता हूँ कि आप सैटरडे संडे जो है, और बहुत केस में सैटरडे भी ऑफ नहीं रहता उनका, एनीवेज सैटरडे संडे को यूटिलाइज करो। अब घर मत जाओ अगर आपको देना है। नेक्स्ट जो फाइव, फाइव सिक्स मंथ्स है उसमें छुट्टियाँ जो है आप ले सकते हो फ्राइडे को। अगर सैटरडे संडे ऑफ है तो आप हर अल्टरनेट फ्राइडे छुट्टी ले सकते हो, और वही तीन दिन का एक्सेस है। अगर बॉस नहीं मानता तो अगेन सैटरडे संडे को यूटिलाइज करो, अ, थोड़ा सा सोशलाइजेशन बंद कर दो, because it will require sacrifice. और यहाँ पर भी देखो कि आपको हेल्थ अपनी चौपट नहीं करनी है। अगर बहुत ज्यादा आप पे प्रेशर आ रहा है बारह चौदह घंटा, आई से कि fill the form, do the effort, और अगर नहीं हो रहा है तो दो हज़ार पच्चीस को टारगेट करो।
2025 को टारगेट करोगे वो भी ठीक है, लेकिन उसमें क्या रहेगा, हेल्थ आपका चौपट हो जाएगा, सोगे नहीं ठीक से, खाओगे नहीं ठीक से, और दोनों मैनेज करोगे 12 से 14 घंटे और ये भी, तो 2025 will be a better bet, उसमें ज्यादा चांसेस है आपके होने के, रादर देन आप अपना अटेम्प्ट वेस्ट करो। खैर ये तो एक्सट्रीम केस हो जाता है सी, जिनका बी है, ओके बी केस है, दैट इज कॉर्पोरेट लाइफ है, उनको तो मैं वही बोलूँगा शाम को घर आओ, रिकॉर्डेड लेक्चर देखो, डेली प्रैक्टिस शीट आप सॉल्व करो, दैट विल बी इनफ। उसके बाद अगर कुछ आपको सपोर्ट चाहिए मुझे डीएम करो, मुझे ईमेल करो, आपको सपोर्ट वो मिल जाएगा। ओके, आपको कुछ अपने, अ, स्पेशल रिक्वेस्ट है, कुछ डाउट है, दैट विल बी डिस्कस्ड। उसके साथ फ्राइडे को छुट्टी ले सकते हो एवरी ऑल्टरनेट वीक, और फ्राइडे सैटरडे संडे को आप 10 दिन की पढ़ाई जो है उसको कंडेंस करके 3 दिन में अनरिस्ट्रिक्टेड कर सकते हो। Okay, any more questions that you guys have related to this? Any more questions? बताओ बताओ। जॉब मत, मत क्विट कर दो, जॉब नहीं क्विट करना है, स्पेशली इतने डाइसी पेपर के लिए। मैं बोलूँगा अगर notes of the live lecture will be there, notes of the live lecture will be uploaded as soon as possible, okay, और आपको मिल जाएगा उसी पे, अ, ग्रुप पे ही मिल जाएगा। जैसे आपको मैंने मेंस के नोट्स दिए हैं उसी तरीके से आपको PRELIMS के भी नोट्स मिल जाएगा, और उसके साथ समरी भी आई विल ट्राई कि उस नोट्स का भी समरी अगर पॉसिबल हो वो भी मैं आपको दे दूँगा। Okay, yes Vaibhav, you can ask your question. एक मिनट, ज-, एक मिनट, आई ओके आस्क, पूछो।
सर मेरा सर एक इसका डाउट था कि अगर सर जो भी सर स्टेट पीसीएस के लिए और जो यूपीएससी के लिए सर तैयारी कर रहे हैं सर, जिनके अटेम्प्ट अगर सर 28 मई है दोनों के दोनों दिनों मतलब दोनों के दोनों exam में, सर वो सर कैसे सर वो करें?
यू हैव टू प्रायोरिटाइज। यहाँ पर आपको प्रायोरिटाइज कोई करेगा नहीं आपके लिए। अ, एक चीज बताता हूँ, देखो मैंने पहले ही बोला था ना कि UPSC doesn't owe you anything. आपका यूपीपीसीएस का exam है, आपका बीपीएससी का exam है, ओडिशा पीसीएस का exam है, ऐसा नहीं होता। दो दिन, अ, 26 को आपका वो है, 26 मई इज यूपीएससी आई थिंक, फिर 28 मई को होगा बाकी का पेपर। सी यहाँ पर आपको प्रायोरिटाइज करना है, पहले क्या करना है, whether you want to get become an SDM and become safe first and then you know attack IAS for IAS, या पहले आप you know you want to give it all for IAS, उसमें आपको देखना होगा, वो आपका डिसीजन है कैसे करना है। ऑल राइट भाई, हाँ वही है। एनीवेज जि-, जिनका अच्छा, यहाँ पर एक इमरजेंसी सिचुएशन मैं बता देता हूँ, तो ये याद रखना कि जो भी पर्सनल प्लान बना रहे हो आप, जो भी पर्सनल प्लान बना रहे हो उसमें 15 दिन का लीवे रखना। What I mean by that is कि 15 दिन, अ, प्लस माइनस रख के चलना कि हो सकता है कि किसी छोटे छोटे मोटे काम में या किसी बड़े इमरजेंसी में बर्बाद हो सकते हैं। ओके, क्योंकि फैमिली फर्स्ट है ना।
खुदा ना खास्ता कुछ दिक्कत आ जाए, भगवान ना करे कुछ दिक्कत आ जाए, हेल्थ फर्स्ट है ना, उसके बाद ना यूपीएससी आती है। Family first, health first, and then comes your career. Always remember that. और जॉब नहीं छोड़ना, ये प्लीज, ये जॉब बहुत अनसर्टेन पेपर है, विथ डू विथ जॉब, हमेशा मैं ये बोलूँगा, बिकॉज जॉब छोड़ दोगे और उसके बाद अगर नहीं निकल पाए, ऐसा हिट करेगा भाई आपको, इतना गंदा हिट करने वाला है डिप्रेशन दैट उसका कोई हिसाब नहीं है। अगर ठीक ठाक जॉब है, ब्लड सकिंग जॉब नहीं है, अच्छ-, अच्छे खासे पैसे आ जाते हैं, घर चल रहा है आपका, मत छोड़ो, 25 में कर लो, ओके। वो पर्सनल डिसीजन भी है। अच्छा, अगर आपने क्विट किया है तो ठीक है, दैट्स अ पर्सनल डिसीजन, लेकिन मैं वो बोल रहा हूँ कि अगर ऐसा है, आपको लग रहा विडंबना है आपके सामने, उसको थोड़ा सा देख के चलो, जॉब मत क्विट करो, 100% से। और पूछो anything else you wish to ask. आप रेगुलर नहीं रह पा रहे हो तो सी, रेगुलर नहीं रह पा रहे हो उसके लिए मैं बताता हूँ, 30 minutes within waking up, 30 minutes जो है पढ़ना स्टार्ट कर दो विद इन 30 मिनट्स। जैसे क्या है कि सुबह उठते हो तो प्लान मत बनाओ, निमंत्रण का वेट मत करो, ये मत सोचो, डोंट थिंक कि यार अब जो है, अब जो है मैं ये पढ़ूँगा वो पढ़ूँगा, नहीं, उठो कुछ यूपीएससी का चीज करो। एक और चीज बताता हूँ, don't over exert yourself, don't over exert yourself in non UPSC thing. What do I mean? पता है एक चीज बताता हूँ, जिम में जाओगे 1.5 घंटे जिम कर लोगे, आओगे जिम से, उसके बाद, अ, यस नोट्स मिलेगा आपको, कंसाइज नोट्स मिलेगा, रैपिड रिवीजन के लिए नोट्स मिलेगा, हर चीज के लिए नोट्स मिलेगा, नोट्स ही नोट्स, वो समझ लो कि नोट्स का कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। ये समझो कि ओवर एग्जर्ट नहीं कर रहे। एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, पूजा पाठ करता हूँ, ठीक है, मैं थोड़ा सा पूजा पाठ में इंटरेस्टेड था, तो आई यूज टू डू पूजा पाठ फॉर 1.5 घंटे, 1 से 1.5 घंटे जो है, मतलब हर, हर, हर टाइप के मंत्र चैंटिंग हो गया, हर टाइप का चालीसा पढ़ना, ये सब हो गया। भाई 1.5 घंटे के बाद जब पढ़ने बैठता था, rather than feeling refreshed, rather than feeling refreshed from doing पूजा पाठ, मैं थक जाता था। उसके बाद मैंने शॉर्टन कर दिया, मैंने उसको 20 मिनट्स कर दिया, okay, 15 to 20 minutes maximum. And अब ठीक है, अब जिम में जा रहे हैं, 1.5 घंटे एक्सरसाइज कर रहे हो, that is very counter productive, क्योंकि 1.5 घंटे एक्सरसाइज करोगे, आओगे, खाओगे, 8 बजे नींद आने लगेगी। सुबह का एक्सरसाइज अगर है, 8:30 बजे तक नींद आने लगेगी। Go to gym and do 40 minutes maximum, 40 minute करो, दैट विल बी इनफ। आप you know you will be awaken, आप, अ, अंदर से रिफ्रेश फील करोगे। नॉन यूपीएससी थिंग्स में एज मच एज पॉसिबल कम रखो। भगवान देख रहे हैं भाई, भगवान देख रहे हैं, उनको खुश करने की ज्यादा जरूरत नहीं है। कर्म कर लो, सबसे बड़ा रेमेडी वही है।
एस्ट्रोलॉजिकली स्पीकिंग, एस्ट्रोलॉजी की सबसे बड़ी रेमेडी पता है क्या है? कर्म करना। और वो कर्म कोई तुम्हारा एस्ट्रोलॉजर तुम्हारे लिए नहीं कर देगा। एक, एक चीज बताता हूँ, I don't know whether you believe in astrology और नॉट, ओके, लेकिन सैटर्न जो है, सैटर्न जो प्लैनेट, शनि जिसको बोलते हैं, इट डिक्टेट्स कलयुग। कलयुग में सैटर्न ही राजा है। और सैटर्न की सबसे बड़ी रेमेडी पता है क्या है? हार्ड वर्क, पढ़ाई करना। कुछ भी मंत्र पढ़ लो, कुछ भी माला जप लो, कोई भी अंगूठी पहन लो, अगर सैटर्न को पता चला कि आपने हार्ड वर्क नहीं किया है, ही इज द जज, इतना गंदा जज करेगा आपको, नीचे धरातल पे ले आएगा। इसीलिए हार्ड वर्क करो, इससे बढ़िया रेमेडी क्या है? ठीक है, पढ़ाई करो, हार्ड वर्क करो, be honest with yourself, be honest with the people you love, and that's it. Okay, and that is it. ठीक है, ओके, उनको खुश करने का एक ही है, हार्ड वर्क। पूछो भाई, किसी को कुछ पूछना है आप में से?
हेलो।
यस भाई, प्लीज आस्क।
एक्चुअली मैं I work in a government organisation.
Okay,
ठीक है, और five to like ten to five six job है मेरा, लेकिन यूजली जो आपका जो लेक्चर है like nine thirty to eleven thirty तो मैं अटेंड नहीं कर पाऊँगा, लेकिन जो आपके जो नोट्स होंगे will it be based on the lectures which you will be taking और uh, स- मतलब uh, कुछ if I go through the notes will it be sufficient?
Yes, as it is रहेगा, जो मैं पढ़ाऊँगा वो रहेगा आपका नोट्स, और प्लस, अ, रिकॉर्डिंग भी मिलेगा।
Okay.
और रिकॉर्डिंग को आप क्या कर सकते हो, टू एक्स पे कर सकते हो। तो अभी मैं देख रहा हूँ क्या करना है, या तो एक प्राइवेट यूट्यूब चैनल बना के वहाँ पर अपलोड करके आपको प्राइवेट लिंक दे दूँगा और वहाँ पर आप देख सकते हो, या दूसरी चीज है टेलीग्राम पे ही आपको दे दूँगा, तो टेलीग्राम पे आप अपने लैपटॉप वगैरह पे देख सकते हैं उसको टू एक्स के स्पीड में या वन पॉइंट फाइव एक्स के स्पीड में। तो मान लो कि डेढ़ घंटे का लेक्चर है, आराम से आपका पैंतालीस मिनट में हो जाएगा। Okay, and, uh, daily practice sheet जरूर आप कर लेना, वो आप
मतलब एमसीक्यूज राइट?
एमसीक्यूज उस पे बेस्ड रहेगा, जो उस दिन पढ़ाई हुई है उसी पे बेस्ड आपको दस एमसीक्यूज रहेंगे, आठ से दस के करीब।
ओके, ठीक है, thank you.
ओके, That will be enough. Anything else, anything else, anything you wish to ask? पूछो, जितना पूछना पूछो, I will be here for you. Okay, uh, किसी का कोई क्वेश्चन है? एनीबडी वांट्स टू आस्क? अगर आप, uh, you know if you are hesitating तो आप वहाँ भी पूछ सकते हो।
अच्छा, ये प्रीलिम तो लाइक एक जस्ट क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है, so is there any plan for mains also if I मतलब प्रीलिम के बाद?
यस, सो मेंस का सिलेबस हमारा खत्म हो गया, uh, खत्म मतलब कि eighty percent is done. Okay, वो आपको यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएंगे, नोट्स वगैरह सब मिल जाएगा। और after twenty six May we will be giving you current updates.
Okay
Okay, current affairs based जो अपडेट्स है वो आपको मिल जाएगा, and that will be free of cost, उसके लिए कोई पैसा वैसा चार्ज नहीं है, ठीक है।
ओके।
और मेंस का syllabus is hundred percent free, that is that is a philosophy.
hmm.
तो अस्सी परसेंट सिलेबस हो गया, पंद्रह जनवरी तक आई प्रॉमिस कि मैं हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका कंप्लीट करा दूंगा। तो आप जाओ यूट्यूब चैनल पे जरूर देखना, प्लेलिस्ट वगैरह चेक करो, सारे उसमें वीडियोस हैं, सारे नोट्स वगैरह आपको टेलीग्राम ग्रुप पे, okay, and you can just access that.
अच्छा, जस्ट पर्सनल क्वेश्चन है कि like I haven't prepared for mains, तो अभी अगर even if I qualify prelim and try to cover main syllabus, तो will it be possible to cover the main remaining main syllabus in three और फोर मंथ्स?
भाई 80 टू 85% लोग जो PRELIMS निकालते हैं मेंस के लिए प्रिपेयर नहीं रहते, डोंट वरी, हो जाएगा।
ओके।
वो उसमें है कि आप पे डिपेंड करता है तीन महीने में क्या करते हो। ओके, वो आप हंड्रेड,
एक्चुअली मैंने ऑप्शनल सब्जेक्ट तो कर रखा है, बट जीएस वीएस नहीं हो रखा है तो।
हाँ ऑप्शनल कर रखा है तो आराम से आप जीएस कवर कर सकते हो तीन महीने में, डोंट वरी.
ओके। ठीक।
Okay, all right. तो अच्छा, तो अभी जो बता देता हूँ आपको, अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, ओके, और आप मुझे डीएम कर सकते हैं। कहाँ पर आप मुझे डीएम कर सकते हैं? यहाँ पर एट द रेट मुजी फ्रेंड ऑन ट्विटर, मेरे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर देना, या रोमेल nine nine zero eight, okay, वो मेरा डीएम है टेलीग्राम का। ये है हमारा ISSF का ईमेल है, ओके, और ये है मेरा phone number, personal phone number है। आप, आपको अगर व्हाट्सएप ड्रॉप करना, that will be preferable, okay. हो सकता है कि कॉल अगर ना उठाऊं, व्हाट्सएप कर देना, आपको आंसर हो जाएगा, ओके। एनीथिंग एल्स, ये तो आपको शेड्यूल मैंने दे रखा है, आप जाके एक्सेस कर लेना, ठीक है। Anything else you wish to ask, कुछ भी पूछो। ओके, सो आई एम, हाँ हाँ,
अच्छा मुझे भाई ये साइड बाय साइड जो जैसे सीयूईटी वगैरह का भी प्रिपेयर कर रहा है तो उस पे आपका क्या है कि उसको अभी साइड पे रखे या फिर मतलब उसको भी साथ लेके चले?
हम्म, इट डिपेंड्स अपॉन यू. देखो पर्सनल डिसीजन है, इसको आपको मेक करना है, that is a job really required at this point. देखो एक चीज है कि अभी जैसे आईबी का है जॉब, एसीआईओ का, आईबी का एक एसीआईओ का जो जॉब है वो तीन साल, दो से तीन साल में आता है, और कभी कभार पांच साल हो जाता है। तो ये यस, और सीएसआईआर तो दस साल के बाद आया है ना। तो ये होता है कि आपको क्या जॉब लेना है, is it is it a necessity, if are you well off from the family side, family background strong है आपका फाइनेंशियली, या जॉब की सही में ज़रूरत है और आप फुल टाइम प्रिपेयर नहीं कर सकते हो। तो आप अगर ऐसा ये you know you have to consider all these things. क्या बहुत ज़्यादा प्रेशर है फैमिली से, क्या बहुत ज़्यादा प्रेशर है जॉब लेने का? अगर आंसर यस है तो आपको फिर you know six six hours का या फोर फोर आवर्स का या थ्री थ्री आवर्स का करना चाहिए। और सी एस आई आर का I don't think उतना डिफरेंट है, right? C S I R का civil services.
No, I meant C U E T.
Okay, oh sorry sorry sorry, C U T मैं सुना नहीं ठीक से, sorry. C U E T for the PG ना?
Yes, yes.
Yes, C U E T. तो चलो वो तो आंसर हो गया जो पूछ रहे थे C I S R I B वाला। सी यू ई टी कर सकते हो यार, सी यू ई टी कर सकते हो, उतना कुछ डिफिकल्ट नहीं है। ओके, कर सकते हो, ऐसा कुछ ऐसा इशू नहीं है। I think विवेक एक है ना, Vivek Bhardwaj, Vivek had cracked JNU, उसमें I R पढ़ रहा है, तो उसने प्रिपरेशन के साथ ही किया था, तो आप भी कर सकते हो, यू आर ऑल्सो ब्राइट, आप भी कर सकते हो, आराम से कर सकते हो, डोंट वरी। ओके, एक चीज बताता हूँ आपको, स्पेशली जो प्लान बी है। प्लान बी का मतलब ये नहीं है कि यूपीए यूपीएससी के साथ करना है। प्लान बी का मतलब क्या होता है, अगर कोई एग्जाम है तो उसकी प्रिपरेशन, उसको ड्यू रिस्पेक्ट देना है दोस्त, क्योंकि एक एस्पिरेंट कम्युनिटी उसके लिए भी प्रिपेयर कर रही है। ऐसा मत समझो यूपीएससी का प्रिपेयर कर लिया तो मुझे, मैं आरबीआई ग्रेड बी बन गया, मैं यूपीएससी का प्रिपेयर कर लिया एसएससी बन गया। नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। आरबीआई और एसएससी ज्यादा टफ हो जाता है आपके लिए। ओके, तो ड्यू रिस्पेक्ट देना है। अगर आपको प्लान बी एग्जीक्यूट करना है तो तरीका क्या होता है कि आप मत दो अटेम्प्ट यूपीएससी का, छह महीने से आठ महीने तक प्रिपेयर करो पर्टिकुलर एग्जाम के लिए, उसको क्रैक करो, get the job, get the extraordinary leave, और उसके बाद 2025-26 का प्रिपरेशन करो। Okay, always remember you can not have it all. तुम्हारी सिंटिलेटिंग बॉडी, ऋतिक रोशन जैसी बॉडी, ऑल इंडिया रैंक वन, और तुम्हारे you know you get the best boyfriend and girlfriend और गेट द बेस्ट मनी, नहीं पॉसिबल है। You have to sacrifice somewhere. अगर ऑल इंडिया रैंक वन आ रहा है तो आपको you know you can not have a Hrithik Hrithik Roshan body, you can not have all the money in the world. Okay, तो हर चीज नहीं कर सकते हो आप, ये चीज आपको समझ समझ लेना। ड्यू रिस्पेक्ट दो एग्जाम को, यूपीएससी को भी और प्लान बी को भी। ओके, यूपीएससी को भी और प्लान बी को भी आपको क्या करना है, ड्यू रिस्पेक्ट देना है। अगर आपको प्लान बी सही में चाहिए, बहुत जरूरी है, तो स्टेट पीसीएस की आपको जरूरत है, एसडीएम बनना है, तब जाके आपको आपके घर वाले शांत होंगे, तो अटेम्प्ट स्किप करो, एसडीएम बनो, प्यार से छह आठ महीने की रगड़ के प्रिपरेशन करो और उसके बाद एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव ले लो, मिल जाती है, और उसके बाद आप आ जाओ यूपीएससी में वापस से पच्चीस में और आईएएस बन के और फिर आगे बढ़ो। कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस तो करना है ना।
कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस तो करना है। भाई आपको मेंटल प्रेशर भी नहीं चाहिए, डिप्रेशन भी नहीं चाहिए, और आपको बहुत अच्छा हेल्थ चाहिए और सब चाहिए, बहुत अच्छी चीज चाहिए, ठीक है। तो ऑप्टिमम हर चीज नहीं हो सकती है। तो जैसे ये होता है ना कि आपके पास मान लो कि हंड्रेड कॉइन्स हैं, ओके, और आपको ये है करियर, ये है हेल्थ, ये है आपकी रोमांस लाइफ, ओके। तो आप जो है ऐसे नहीं कर सकते हो। अगर आपको टॉप करियर चाहिए जो कि आईएएस है, ओके, आप टॉप करियर चाहिए जो कि आईएएस है, तो आपको सत्तर पचहत्तर कॉइन यहाँ डालने पड़ेंगे। यहाँ पर अगर तीस कॉइन दोगे तो आपका करियर कहीं नहीं जाएगा, ओके। तो बलिदान कहीं ना कहीं चाहिए ना, तो उसमें क्या करना है, सत्तर पचहत्तर कॉइन अगर यहाँ डाल रहे हैं तो थोड़ा सा हेल्थ में डालेंगे, बिकॉज हेल्थ रोमांस से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रोमांस इज फिर उससे you know compare to social life, social life आपकी नहीं है, अभी नहीं है, लेकिन बाद में बहुत ज्यादा होगी। आज सेक्रीफाइस कर रहे हो ताकि नेक्स्ट पैंतीस साल, नेक्स्ट थर्टी इयर्स आपके बेटर हो, ओके। इस चीज को ध्यान रखना। All right, all right, so shall I say that I have made myself abundantly clear regarding the prelims preparation and the prelims preparatory program. कल uh, होगी क्लास, कल होगी डिजास्टर मैनेजमेंट की। uh, क्या दस दिन पर सब्जेक्ट में बिल्कुल हो जाएगा इतना सोर्सेज, आप उसकी टेंशन मत लो। अगर नहीं होगा तो एक्स्ट्रा क्लासेस लगवा देंगे, ओके, लेकिन आप पे बर्डन नहीं आएगा। This shall be my burden, okay, this shall be my burden. आपने जो काम करना था आपने कर लिया, ओके। जय श्री राम। और बिल्कुल करेंगे, ठीक है, और मतलब तहलका मचा देंगे, ठीक है। जब जून में पंद्रह चौदह पंद्रह जून को जब रिजल्ट आएगा तो भाई मैक्सिमम सिलेक्शन हमारे यहाँ से ही होगा, and that is my promise, okay, that is my promise, ठीक है भाई। uh, कुछ भी डाउट है ईमेल, फोन या डीएम, ओके, व्हाट्सएप कर देना। फोन ठीक है, फोन छोटी छोटी बात के लिए फोन उतना वो रहता नहीं है, व्हाट्सएप कर देना, ठीक है। Yes, we will fight, we shall fight in honourable battle. Okay friends, I will see you tomorrow with the disaster management class, और सेकेंड जनवरी को एक रखते हैं पीवाईक्यू एनालिसिस, ठीक है। Good night.